हेलो फ्रेंड्स मैं विने निर्भिक फ्रेंड्स आप कर फिर से मैं चल्ब श्वागत है फ्रेंड्स मैं पिसले कुछ दिने से यूट्यूब पर वीडियो नहीं बना रहा था फ्राम वीजी था लेकिन आज मैं देख रहा हूं इतना खतरनाक एक अफवा वायरल हो रहा है जी प्रेंड्स मैं आपको हमेसा आगाह करता हूं कि किसी नशेयरमेन रेलियों से इस उन्हों उन्हों ने डेट की खुशड़ा की है पिछले साल भी कई महीने बताया थे कि इस महीने से इक्जाम होगा और फिर आप कह सकते हैं कि मतलब कि दो साल जब से चल रहा है दोजर बीस बेतने वाला है दोजर उननीस में लगब तीन-चार वार ऐसा लोग बोले होंगे 2020 में भी तीन-चार वा और फिर यह लोग अब क्या बोल रहे हैं 28 तारिक से 28 दिसंबर से एक्जाम कराएंगे लगब मास तक बोले हैं और फिर अप्रेल से जून तक ग्रूब डी का कराएंगे तो फ्रेंट्स फिर यह महज एक अफवा है क्यों अफवा है मैं आपको बताऊंगा जरू बताऊंग इसमें कोई वो नहीं है इसमें 1663 वैकेंसी भी है एक लाग तीनीजार फॉर्म भी पड़े हैं यहां कोई इश्यू नहीं है लेकिन जब हम एंटीपीसी की बात करते हैं यानी 01-2019 का ठीक है नॉन टेक्निकल पॉप्लर करेंगे जिसमें एसम गार्स ऑफिस असिस्टेंट कम का एक्जाम और मार्स 2020 तक खत्म हो जाएगा ठीक है यानि कि लगभग तीन महिनी चलेगा ठीक है और इसके बाद कहा जा रहा है कि आप्रेल से जून तक चलाए जाएगा तो फ्रेंट्स मैं बता दूं कि अभी तक जो है कि एंटीपीसी का केवल अप्लिकेशन स्टेटस द से अब ही तक डीटेल सेडीक तक नहीं दिया गया है और अगर हम गरुप डी का बात करें उसका इस्टेटस तक नहीं दिया गया है एक बड़ सेडूल आया था उसमें काफी का इन्टेटस का जो है फोनुक्ता नहीं दिया गया है और NTPC में दोबारा मौका भी नहीं दिया गया है तो फिर नया डेट कहां सागे यह सवाल उखता है तो फ्रेंस नया डेट यहां से आया है कि आपको मालूम होगा अभी देश में किशान आंदोलन चल रहा है बहुत जोर सोर से जिसको देखते हुए रेलवे के एक्जामस जो दो साल से पैंडिंग पड़े हुए हैं उन पर कोई चर्चा नहीं हो रहा है कोई कारवाई नहीं हो रहा है ठीक है तो यह सब देखके जो है और यह चेयर्मैन जो है नेताओं के कहने पर एक ऐसी घोश्रा कर दिये हैं मैं कह रहा हूं कि 100% जूट हो जा रहे हैं जैसा कि आप जान रहे हैं अभी सितंबर में एक नोटिश आये था तो शाइट पर अप्लोड़ेट था कि 15 दिशंबर से होगा बट यह आज का नियुक्त कहीं से भी एक्जेक्ट सही नहीं लगता है कि ऐसा पॉसिबल हो पाएगा क्योंकि अभी तक कि इनों अभी तक जारी नहीं हुआ तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं फ्रेंड्स कि यह क्या है कि सच नहीं हमेशा कि तरह यह जूट साबित होगा मैं आप से कभी नहीं कहूंगा फ्रेंड्स की आप अपना प्रिपरेशन छोड़ते की एक्जाम देर में प्रिपरेशन ना क फिर अचानक घबडा जाएं कि अधार जो डेट हैं मुझे नहीं हो रहा है इतना जल्दी पॉसिबल नहीं है क्योंकि अभी आप आज एक दिसम्बर या 28 दिसम्बर से लोग एक्जाम बोल रहे हैं और अभी तक इन्होंने डिटेल सेडूल तक नहीं दिया जबकि सेडूल ये लोग अक्टूबर में ही देने को बोले थे तो फ्रेंज मैं आपसे बस यहीं कहूंगा कि आप आगाह हो जाई शावधान हो जाई ऐसा कुछ होने वाला नहीं है बस यह क्या है आपके आवाजों को दबा मैंने कहा है ऐसा यह लोग इन्होंने कई बार कह चुका है कोई फर्स टाइम नहीं है तो अभी आप विश्वास ना करें अभी आपके प्रिपरेशन पर ध्यान दें तो आज के लिए बस इतना है फ्रेंट्स थैंक्यू